हेलो फ्रेंट्स विल्कप टू मैं चैनल जैसे पिछले वीडियो में मैंने ये ब्लाउस की कटिंग आपको दिखाई थी कि कपड़े पर कैसे करनी है तो अब इसकी स्टीचिंग हम देखते हैं जैसे ये बैक सेड है ये बैक सेड का गला हमें कटिंग करना बाकी है और ये क्र कटोरी और कटोरी के साइड का पार्ट तो अब इसकी स्टीचिंग कैसे करते हैं ये आज हम देखते हैं तो पहले हम कटोरी के टक्स लगाते हैं कटोरी के पहले हम टक्स लगाएंगे जैसे इस तरह से यहां पर इसको फोल्ड करना है फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हमें देड़ इंच लेना है देड़ इंच पेक मार्किंग करनी है और यहाँ पर दाई इंच पेक मार्किंग करनी है इस तरह से इसको तिर्चा टक्स लगाना है कि यहाँ पर हम डबल सिलाई लगाते हैं कि इस तरह से हमने यह डबल सिलाई लगाते हैं कि इस तरह से आता है और दूसरा भी टक्स हम इसी तरह से लगाते हैं कि दूसरा टक्स इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हमें देड़ इंच पेक मार्किंग करनी है यहां पर हमें देड़ी इंच लेना है यहां पर हमें डाई इंच लेना है यहां पर सीधे हमें टक्स लगाने है इस तरह से हमने यह दोनों को टरी को यह टक्स लगाये हैं अब जो साइड का पाट है उसको हम लेंगे जैसे यह कट्वरी का साइड का पाट है यह हमारा आर्मूल है और यह कट्वरी जोइंट करने का यह रहा हूं तो हम इसको इस तरह से इसको यहां पर इसको जोइंट करेंगे करें करेंगे इसका में डबल सिलाई लगानी है natural Kennella ढॉल है कि इस तरह से चाहिट का पार्ट हमने जॉइन किया है के जैसे हमनी यह एक पार्ट त्यार किया हैं दूसरे को इस से जॉइन करेंगे जैसे इस तरह से कि इस तरह से हमाइन ज्यूइन करना है कर दो कि यहां पर में इसको डबल सिलाई लगानी है कि यहां लगानी है कि इस तरह से हमने यह दोनों पार्ट जोईन किये हैं अब क्रॉस पट्टी जोईन करेंगे यहां पर हमें अभी यह क्रॉस पट्टी जो है उसको जोईन करने वाले हैं कि यहां पर हमें इस तरह से जोईन करना है कि यह टक्स जो है हमारा इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे अंदर के साइड में फिर उपर यहां पर हम सिलाई लगाते हैं कि इसके उपर हम डबल सिले लाएंगे कि यह पर हमने यह क्रॉस पट्टी इस तरह से जोईन की है अब दूसरे साइड में भी पहले हम क्रॉस पट्टी जोईन करेंगे यहां पर यहां पर हमें 4 इंच लिया था यहां पर हमने तीन इंच लिया था तो यह चार इंच जो है यह काज बटन के साइड से हम इसको जोईन करते हैं कि अब यह जो टक्स है इसको में इस तरह से अंदर के साइड में इसको फोल्ड करकि फिर इसके उपर हम सिलाए लगाने लिए कि अ, बजब तो ही इसका जो पूँने लिए उल झाल को टो खिर इसको बड़ाने लिए ले कर दो सिलाए लिए एपर घजल के लिए है कि यहां पर हम डबल सिले लगा रहे हैं कि इस तरह से हमने यह दोनों साइड की क्रॉस पट्टी हमने जॉइंट की है अब यहां पर हमें अभी काज बटन पट्टी लगानी है पहले हमने यह क्रॉस पट्टी जॉइंट की थी अब यहां पर जैसे हमारे पास यह कपड़ा कम होने के कारण हमने यह डबल क्रॉस पट्टी नहीं लगाई तो यहां पर हम यह पट्टी भी लगा सकते हैं जैसे इस तरह से हम यह पट्टी लगाएंगे उपर के साइड से जैसे सीधी साइड में हम यहाँ पर इस तरह से रखे यहाँ पर हम सीधी सिलाई लगाते हैं कि एक्ष्ट्रा जो पट्टी है उसको हम कट करेंगे यहाँ पर इसके उपर में एक सिलाई लगाएंगे अब यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको फोल्ड करेंगे क्रेद करेंगे अब इसको कुछ अंदर के साइड में हुआ अब इसको अंदर गाएज वे फोल्ड करके इसके उपर हम सिलाई लगाते हैं आप चाहे तो इसके उपर आप तो रुपए भी कर सकते हैं अब आदा अब हमें यहां पर आगे के साड़ी के जो पट्टिया होती है वो लगाने वाले है लेकिन लगाने से पहले यहां पर हमें पट्टि लगाने से पहले यह जो सीधा इसको कट करना पड़ता है जैसे एक्ष्रा यहां पर हमें जब भी हम यहां पर हम सीधा लेंगे लेकिन यहां पर थोड़ा सा तिर्चा लेते हैं ताकि यह जो कोने होते हैं यह बाद में नहीं निकलती हम इस तरह से इसको थोड़ा सा तीर्चा कट करके फिर सीधा कट करेंगे इस तरह से हमें यह कट करना है क्रोस पट्टी में हमें थोड़ा सा तीर्चा कट करना है बागी का सीधा कट करना है तो यह इस तरह से सीधा यह दोनों साइड में इसी तरह से कट करना है जैसे ही ये साइड हमने कट की थी थोड़ा सा तिर्चा दूसरी साइड भी हम इसी तरह से थोड़ा सा ये क्रॉस पट्टी में थोड़ा सा तिर्चा कट करके फिर सीधा कट करेंगे क्योंकि यह पट्टी लगाने के बाद इसके कोणे नहीं निकलते जो साइड में कोणे निकलते हैं तो यह कोणे नहीं निकलते इसलिए यहाँ पर हमें थोड़ा सा तिर्चा कट देना पड़ता है अब यहाँ पर हम इस तरह से पट्टिया लगाते हैं अब यहाँ पर हमने यह दाई इंच की बटन पट्टी निकाली है अब इसको उल्टे स्वाइड में हम पहले जोइंट करते हैं थोड़ा आधा इंच इस तरह से फोल्ड करके फिर यहाँ पर हम इसके उपर सिलाई गजिल में एव झाल वाओंट झाल परत्गन दो परत्गन गल परत्गन परत्गन यज़ आजियो अब इसको हम इस तरह से सीधी साइड में यह जो एक्ष्रा पट्टे हैं इसको हम कट करते हैं उसके बाद यहां पर हमें थोड़ा सा फोल्ड करना है फोल्ड करने के बाद यह जो सिलाई हमने लगाई है इसके उपर हम इस तरह से फोल्ड करेंगे क्योंकि यह बटन पट्टी जो होती है एक्ष्रा पट्टी होती है इस तरह से हम फोल्ड करते हैं इस तरह से हमें इसको फ झाल झाल इसको हम दोनों साइड से सिलाए लगाएंगे यह बटन पट्टी हमारी यह इस तरह से आएगी अब जो काजय की पट्टी होती है वह हम तैयार करेंगे जैसे हमने यह बटन पट्टी लगाई थी तो हमने उल्टी साइड में लगाई थी और सीधी साइड में फोल्ड करके इसके उपर हमने सिलाए लगाई थी अब जब हम काज पट्टी लगाते हैं तो यहाँ पर हमें सीधी साइड में लगाने पड़ती हैं यहाँ पर उस तरह से हम फोल्ड करके सीधी यहाँ पर हम सिलाए लगाते हैं अब यहाँ अब यहाँ हमें इस तरह से इसको फोल्ड करके यहाँ भी थुड़ा कॉट्र इंच फोल्ड करके इसके उपर हम पहले सिलाए लगाएंगे झाल प्रूस थाज़ाई यहाँ पर इसके फ्रग्पश करके यहाँ थुड़ाएंगे पहल प्रूस पका पहले सिलाए उहाँ प्रूस Чत प्रूस करके फदोल्ड करके पृद्स अब इसको हम इस तरह से फोल्ड करके इसके उपर हम सिलाय लगाते हैं जैसे यहाँ पे पहले हम यहाँ पे सिलाय लगाएंगे जैसे यहाँ जैसे तरह सिलाय लगाएंगे लगाँ यहाँ इसके ले को मादे लोगाँ अड़ी ले लेगा हैं जैसे प्राद का पका इस तरह से हमने यह काज बटन पट्टी लगाई है जैसे यहाँ पर यह काज पट्टी और यहाँ पर यह बटन पट्टी तो हमने यह ब्लाउस के जो में पार्ट था यह हमने स्टीच किया है इस तरह से हमने यह प्लाउस का जो फ्रंट सैड का में पार्ट था वो हमने स्टीच करके आपको दिखाया है कि यह कैसे करना था जैसे इसमें यह आप लोगों को प्राब्लम आ जाती है तो इसलिए हमने यह ब्लाउस क स्टीचिंग आपको दिखाए थी अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिजे थेंक यू फर वाचिंग इस वीडियो